Okay so hey guys what's up welcome back a new video so guys अगर आप ऑनलाइन मार्केट से एक अच्छा सा Bluetooth speaker खरीदना चाहते हैं और आपका बजट कम है, आप चाहते हो कि पाँच सौ रुपये के अंदर आपको एक अच्छा सा Bluetooth speaker मिल जाए तो ये वीडियो देख लेना। हो सकता है आपके लिए वीडियो बहुत ही यूज़फुल हो, क्योंकि गाइस आज के इस वीडियो में हमारे पास है एक ऐसा ही Bluetooth speaker जो कि मुझे आया है लाइफ टेक की तरफ से, एंड इसका जो नाम है वो है योगा wireless speaker. आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करेंगे इसी Bluetooth speaker को और जानेंगे क्या कुछ खास फीचर देखने को मिलता है, इसके अंदर बेस क्वालिटी कैसी है, साउंड क्वालिटी कैसी है और इसके फीचर्स के बारे में भी जानेंगे। तो चलिए गाइस इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस ये रहा Bluetooth speaker का बॉक्स। जो ये बॉक्स आया है मुझे लाइफ टेक कंपनी की तरफ से आया है एंड इस Bluetooth speaker का जो नाम है वो है Yoga wireless speaker. So guys box देखने में काफ़ी सिंपल सा है, पीछे हमें कुछ फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। मैं बात करूंगा इसके सारे फीचर्स के बारे में। चलिए सबसे पहले इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरह से यहाँ से ओपन हो जाएगा। ओपन होते ही अंदर हमें एक केबल देखने को मिल जाता है जिसमें USB cable and aux cable दोनों ज्वाइंट है। तो इसे रखते हैं साइड में। यहाँ पे हमें कुछ डॉक्यूमेंट देखने को मिल जाते हैं। इसी के साथ अंदर के साइड हमें अपना Bluetooth speaker देखने को मिल जाता है। चलिए इस Bluetooth speaker को रैपर से बाहर निकाल लेते हैं। सो गाइज ये रहा हमारा Bluetooth speaker. आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस Bluetooth speaker के अंदर जो हमें डिज़ाइन देखने को मिलता है काफ़ी लाजवाब डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हमें लाइफ टेक की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। एक बात और इस Bluetooth speaker की मुझे सबसे अच्छी लगी, यहाँ पे जो मटेरियल का यूज़ किया गया है इसकी बॉडी को बनाने में काफ़ी अच्छा मटेरियल का यूज़ किया गया है। हालांकि इसका जो बॉडी है वो प्लास्टिक से बना हुआ है, आप लोग आवाज़ सुन सकते हैं, बट यहाँ पे जो प्लास्टिक यूज़ किया गया है वो काफ़ी अच्छा प्लास्टिक यूज़ किया गया है, क्योंकि इसे हाथ में लेने के बाद काफ़ी स्मूथ सा फील हो रहा है यार। इसी के साथ ये Bluetooth speaker काफ़ी हल्का है, जो इसका वेट है वो 190 ग्राम है, तो काफ़ी अच्छा Bluetooth speaker मुझे ये लगा। ऊपर साइड यहाँ पे हमें कुछ बटन्स देखने को मिल जाते हैं जिसकी मदद से हम कंट्रोल कर पाएंगे इस Bluetooth speaker को। मोड का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है, आवाज़ बढ़ाने या घटाने का ऑप्शन देखने को मिल रहा है एंड सॉन्ग को प्ले एंड पॉज करने का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है। एंड इसी के साथ पीछे की साइड यहाँ पे हमें कुछ आउटपुट एंड इनपुट देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे हमें एक चार्जिंग पॉइंट देखने को मिल जाता है, पावर ऑफ या ऑन का एक बटन देखने को मिल जाता है। अगर आपके पास मेमोरी कार्ड है तो इस Bluetooth speaker के अंदर आप मेमोरी कार्ड लगाकर गाना बजा सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास पेन ड्राइव है तो यहाँ पे ऊपर वाले सेक्शन में आप पेन ड्राइव भी लगाकर इसके अंदर बड़े आसानी से सॉन्ग को प्ले कर सकते हैं। ओवरऑल बात किया जाए इस Bluetooth speaker के बारे में तो इसके अंदर जो Design quality, बिल्ड quality देखने को मिलता है वो काफ़ी लाजवाब देखने को मिल जाता है। सो गाइस अब बात करें इस Bluetooth speaker के कुछ एडिशनल फीचर्स के बारे में तो इस Bluetooth speaker के अंदर हमें देखने को मिलता है Bluetooth 4.2 का सपोर्ट, जो कि यहाँ पे इसका जो प्राइस है पाँच सौ रुपये इसके प्राइस है। एंड प्राइस के हिसाब से गाइस जो सपोर्ट देखने को मिलता है वो काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। एंड अगर गाइस यहाँ पे आपका एक सवाल होगा कि ये मोबाइल से कनेक्ट होने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होता, तो बिल्कुल नहीं होता, बड़े आसानी से आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलता। एंड इसका जो डिस्टेंस है गाइस वो 10 मीटर, आप कहीं खुली जगह में हो या कहीं घर में इसे यूज़ कर रहे होंगे तो इसका जो डिस्टेंस है वो है 10 मीटर। 10 मीटर के रेंज में आप इसे बड़े आसानी से अपने मोबाइल से कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। हालांकि जब आप 10 मीटर के रेंज से बाहर निकलेंगे तो इस Bluetooth speaker के अंदर थोड़ा सा वॉइस ब्रेक होने लगता है, आवाज़ क्या होता है रुक रुक के आने लगता है, जो कि नॉर्मली सभी Bluetooth speaker में होता है उनके डिस्टेंस के हिसाब से। अब इसी के साथ बात कर लिया जाए इस Bluetooth speaker के बैटरी बैकअप के बारे में, तो इस Bluetooth speaker के अंदर 300 सौ एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, जो कि आपको 5 घंटे का बैकअप बड़े आसानी से देने वाला है। हालांकि यहाँ पे कंपनी क्लेम करती है कि ये आपको 10 घंटे का बैकअप देगा, लेकिन इस Bluetooth speaker को मैंने 2 से 3 दिन यूज़ किया एंड 2 से 3 दिन यूज़ करने के बाद मैंने यहाँ पे एक चीज़ नोटिस किया कि आपको ये Bluetooth speaker 5 घंटे का बैकअप देगा, जो कि इसके प्राइस के हिसाब से अगर कंपेयर करने जा रहे हैं, प्राइस के हिसाब से काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप हमें देखने को मिलता है। एंड इसी के साथ गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस Bluetooth speaker के अंदर 3 वॉट का एक speaker देखने को मिलता है, जो कि मुझे काफ़ी ख़राब लगा। यार यहाँ पे जो पाँच सौ रुपये ये ले रहे हैं तो यार पाँच वाट का एक speaker तो ज़रूर देना चाहिए था, क्योंकि इसके अंदर जो गाइस हमें Design बिल्ड Quality देखने को मिलता है, सब कुछ अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एक ही चीज़ मुझे ख़राब लगी, इसके अंदर हमें थ्री what का एक speaker देखने को मिलता है, जो कि इनको थोड़ा सा और अच्छा speaker ये दे सकते थे। अब चलिए बात करते हैं इसके साउंड Quality के बारे में। तो चलिए आपके सामने टेस्ट करता हूँ इसकी साउंड Quality एंड मैं आपको बताता हूँ कि इस Bluetooth speaker के अंदर हमें साउंड Quality कैसा सुनने को मिलता है।
The Bluetooth device is ready to pair.
यार मेरा मेरा दिल भी कितना पागल।
अपने तूने गम भी नहीं दिए अपने।
सो गाइज यहाँ पे आप लोगों ने इस Bluetooth speaker की साउंड Quality को सुना। अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि इसके अंदर sound quality and bass quality कैसा सुनने को मिलता है। तो गाइज इस Bluetooth speaker के अंदर जो sound quality and bass quality है, यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता, दोनों ही काफ़ी लाजवाब है। अब चाहे वो साउंड Quality हो चाहे वो बेस Quality हो, यहाँ पे बस हमें एक ही प्रॉब्लम देखने को मिलता है, इसका थोड़ा सा आवाज़ डाउन है, मतलब उतना लाउड आवाज़ ये नहीं करता, क्योंकि इस Bluetooth speaker के अंदर थ्री what का एक speaker इनबिल्ड किया गया, तो आप समझ सकते हैं कि थ्री what का एक speaker कितना तेज़ आवाज़ करता होगा, कितना तेज़ नहीं। सो यहाँ पे मुझे एक ही प्रॉब्लम देखने को मिला, जो कि इसका आवाज़ है उतना तगड़ा आवाज़ नहीं करता।
सो गाइज़ अगर आप इंटरेस्टेड हो तभी खरीदना, मेरे से कहने से मत खरीद लेना। जो मुझे लगा मैंने आपके साथ शेयर किया, ऐसा नहीं कि मैं आपके साथ कुछ भी छुपा रहा हूँ। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना। और हाँ गाइज़ एक बात और, अगर आप इंटरेस्टेड हो तभी इस Bluetooth speaker को खरीदना। अगर खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिया है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए मैं आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही।